और उसमें जो आज हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है CRTSTAL STRUCTURE। तो CRTSTAL STRUCTURE के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। CRTSTAL STRUCTURE में सबसे पहले क्या होता है कि हम देखेंगे कि सिंगल और पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल्स क्या होते हैं। जितने भी तरह के हमारे मटेरियल एग्जिस्ट करते हैं तो वो या तो सिंगल क्रिस्टलाइन होता है और या फिर पॉलीक्रिस्टलाइन्स होते हैं। सिंगल क्रिस्टलाइन वो मटेरियल्स होते हैं जो एक, एक सिंगल क्रिस्टल के साथ बने होते हैं, ठीक है। उनका मतलब एक ही सिंगल क्रिस्टल होगा। जैसे ये देख सकते हो आप एग्जांपल, ये है आपका सिंगल क्रिस्टल, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक ही क्रिस्टल है इसके बीच में। ये एग्जांपल है आपकी पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल्स की। तो इन उनका जो स्ट्रक्चर होता है उसमें नंबर्स ऑफ क्रिस्टल्स होते हैं। इसमें सिंगल क्रिस्टल है, इसमें आपके पॉलीक्रिस्टल्स हैं, कि, कि मतलब नंबर ऑफ क्रिस्टल्स हैं। तो मेन डिफरेंस तो दोनों में ये वाला हो गया कि single crystal is made up of a just one single crystal and polycrystallines are made up of a number of crystals. अब जो पॉलीक्रिस्टलाइन्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं। पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल्स में दो तरह का ये है। फर्स्ट वन इसमें होता है कि जो आपका जो क्रिस्टल बना हुआ है वो एक पीरियोडिकली अरेंजमेंट में बना हुआ है, कि एक पर्टिकुलर सिस्टम चल रहा है, उसी के हिसाब से जो एटम्स हैं आपके वो अरेंज्ड हैं। दूसरा जो इसमें टाइप होती है वो होती है अमॉर्फस सॉलिड्स की। ये देखो अमॉर्फस सॉलिड की एग्जांपल ये वाली है। इसमें आप देख रहे होंगे कि जितने भी आपके ये सारे क्रिस्टल्स पड़े हुए हैं ये कोई पीरियोडिकली अरेंज नहीं है, अनइवन और जिगजैग आपके पैटर्न में पड़े हुए हैं ये सारे के सारे। तो ये मेन डिफरेंस है आपका पॉलीक्रिस्टलाइन और अमॉर्फस सॉलिड्स में, ठीक है। तो अब यहाँ तक क्या हो गया, first one is single crystal, second one is polycrystalline, and polycrystalline are of two type. First one is that have a particular arrangement और a periodic pattern and second one is amorphous solids. Next देखते हैं सिंगल क्रिस्टलाइन मटेरियल्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं क्या होता है। Single crystalline solids, solid is a material in which crystal lattice of the entire shape is continuous and unbroken to the edges of sample with no grain boundary. Main जो आपका, जैसे मैंने बताया आपको कि जो सिंगल क्रिस्टल है एक ही क्रिस्टल के साथ बना हुआ है, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि अगर एक ही क्रिस्टल से बना हुआ है तो जो ग्रेन बाउंड्री क्या होती है, एक्चुअल में ग्रेन बाउंड्री होती है जो दो क्रिस्टल को आपस में डिफर करती है। जैसे सपोज कर लो ये एक क्रिस्टल बना हुआ है और ये दूसरा क्रिस्टल बना हुआ है साथ में, तो ये वाली जो चीज़ है इसको हम बोलते हैं ग्रेन बाउंड्री, ठीक है। तो उसमें क्या होगा आपका जो सिंगल क्रिस्टल में उसमें ग्रेन बाउंड्रीज होती नहीं है क्योंकि एक ही क्रिस्टल बना हुआ है आपका, तो बाउंड्री कहाँ होगी, इसकी बाउंड्री होती नहीं है, मतलब ग्रेन बाउंड्री जो दो क्रिस्टल को आपस में डिफर करती है, ठीक है।
तो एक पॉइंट तो इसका ये हो गया सिंगल क्रिस्टलाइन मटेरियल का। दूसरा क्या होता है कि इसकी हाई स्ट्रेंथ होती है। जितने भी सिंगल क्रिस्टल सॉलिड्स होते हैं उनकी स्ट्रेंथ काफ़ी हाई होती है, क्योंकि इसमें आपकी जो क्रीप होती है वो बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है। इसकी बेस्ट एग्जांपल है जितने भी टरबाइन ब्लेड्स बनते हैं जहाँ पर काफ़ी हाई टेम्परेचर हो जाता है, जितने भी आपके गैस टरबाइंस के ब्लेड्स वगैरह होते हैं तो वो सिंगल क्रिस्टलाइन के बनाए जाते हैं, क्योंकि उनको उनके ऊपर हाई टेम्परेचर पर क्रीप का इफेक्ट ना हो सके। तो ये है आपका सिंगल क्रिस्टल का। आगे भी देख लो थोड़ा सा, इसमें क्या है कि single crystal silicon is used in the fabrication of semiconductor. जितने भी सेमीकंडक्टर्स बनते हैं उसमें भी सिंगल क्रिस्टल के मटेरियल्स को, सिंगल क्रिस्टल मटेरियल को ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये वही डायग्राम है जो पहले हम देख चुके हैं, सिंगल क्रिस्टल, ठीक है, पॉलीक्रिस्टलाइन और अमॉर्फस। आगे चलते हैं, आगे आ गया polycrystalline. Polycrystalline metals are stronger than single crystalline equivalents, which means that greater stress are required to initiate slip and attendant yielding. इसका कहने का मतलब ये है कि जितने भी सिंगल क्रिस्टलाइन मटेरियल्स होते हैं वो एज कंपेयर टू पॉलीक्रिस्टलाइन के वीक होते हैं। Polycrystalline are much stronger than single crystals. और इसमें क्या होता है, स्लिप, स्लिप क्या चीज़ है, स्लिप जो है ये वाली चीज़, स्लिप के एक टाइप ऑफ डिफॉर्मेशन है कि क्रिस्टल की डिफॉर्मेशन कैसी होती है। तो जो पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल्स है उसमें स्ली-, स्लिप तक पहुंचने के लिए, डिफॉर्मेशन तक पहुंचने के लिए आपको ग्रेटर स्ट्रेसेस चाहिए होती हैं। उसमें जो स्ट्रेसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए as compare to single crystalline material के, ठीक है। <clears throat> Next देखते हैं अब इसमें क्या है। पॉलीक्रिस्टलाइन, ये देखो यहाँ से आपको पूरा समय लग जाएगा कि ये है क्या फंडा। ये देखो ये वाली है आपका, ये एक क्रिस्टल है, ये अनदर क्रिस्टल है और ये एक तीसरा नंबर क्रिस्टल है, ठीक है। अब इन तीनों को डिफर क्या कर रहा है, ये वाली जो लाइंस हैं इसके बीच में, ये इसको क्या कर रही हैं, डिफर कर रही हैं, ठीक है। ये वाली जो देखो, ये वाली जो लाइन और ये वाली जो लाइन है, तो ये क्या कर रही हैं, दो क्रिस्टल्स को अलग-अलग कर रही हैं। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, ग्रेन बाउंड्रीज बोलते हैं। तो ये आपको क्लियर हो चुका होगा। सिंगल क्रिस्टल में क्या है कि ये एक ही क्रिस्टल पड़ा हुआ है सिर्फ, ठीक है, कुछ और है ही नहीं, तो उसका ग्रेन बाउंड्री होता ही नहीं है। तो पॉलीक्रिस्टलाइन में क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रिस्टल्स होते हैं, तो उनके बीच में जो ये वाली बाउंड्री होगी उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेन बाउंड्री। नेक्स्ट ये आपका सारे का सारा हो गया सिंगल और पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल्स। नेक्स्ट हम देखेंगे कि स्पेस लैटिस क्या होता है एंड यूनिट सेल क्या होता है। स्पेस लैटिस क्या चीज़ है? Space lattice is a three dimensional pattern of points in space. This is also named as a point lattice भी बोलते हैं। ये है कि एक्चुअल में कि स्पेस में अगर एटम्स को हम अरेंज कर दें, ठीक है, ये एटम्स हैं आपके पड़े हुए, इसको मैंने स्पेस में अरेंज कर दिया एक पर्टिकुलर डेफिनेट पैटर्न में इन थ्री डिमेंशनल पैटर्न। तो थ्री डिमेंशनल पैटर्न में जब एटम्स को हम ऐसे अरेंज करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, स्पेस लैटिस बोलते हैं, ठीक है। स्पेस लैटिस में क्या होता है, देखो अब सारे आइडेंटिकल पार्ट्स हैं, ये वाला सेम है, ये उसके वाला सेम है, ये सारे के सारे पार्ट्स क्या हैं, एक दूसरे के सेम है। तो अगर इसमें से हम एक पार्ट उठा लें, जैसे ये वाला जो शेडेड पोर्शन है ये वाला उठा लें हम, तो इसको हम क्या बोलते हैं, यूनिट सेल, ठीक है। यूनिट सेल क्या है कि एक पार्ट है स्पेस लैटिस का जो कि सेम है बाकी जितने भी पार्ट्स हैं स्पेस लैटिस के उससे, ठीक है। सो नेक्स्ट क्या है, कहना लेटेस्ट पॉइंट, जो जितने भी लेटेस्ट पॉइंट्स हैं can be arranged in only 14 different arrangement. 14 different arrangement है जिससे हम इसको पॉइंट्स को स्पेस में थ्री डायमेंशनली लगा सकते हैं, उसको बोलते हैं ब्रेविस लैटिस। ये साइंटिस्ट का नेम है ब्रेविस, उसने ये चीज़ फाइंड की थी तो उसके नाम से उसको रखा गया है ब्रेविस लैटिस, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है इसमें। फर्स्ट वन है इसमें जितनी भी तरह की स्ट्रक्चर्स हम के बोल रहे थे उसमें से फर्स्ट वन है सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर, ठीक है। सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर में क्या होता है, बोल रहा है when a solid crystalline the particles forming the solid pack tightly to a maximum extent possible, ठीक है। This densely packed structure is called simple cubic packing. Each sphere in the structure touches four identical sphere in the same plane. ये देखो, ये आपकी डायग्राम नीचे दी गई है, ये सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है। तो सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर में देखो एक क्यूब की शेप बनी होती है, ये आपका बिल्कुल पूरा का पूरा क्यूब बना हुआ है, ठीक है। और हर एक में, हर एक कॉर्नर के ऊपर एक एक एटम पड़ा होगा इसमें, ठीक है। So total number of atoms कितने हो जाते हैं सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर के लिए, आठ, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको हर एक जितने भी स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे उसमें नंबर ऑफ एटम्स आपको पता होना चाहिए कि कितने हैं। सो सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर के लिए कितने हो गए, आठ हो गए। एक और होता है कोऑर्डिनेशन नंबर, ये भी याद रखना होता है आपने, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर होता क्या है कि each atom in the structure can be bonded to its six nearest neighbour and hence each sphere has a coordination number of six. Coordination number का मतलब है कि कितने और एटम के साथ वो कोऑर्डिनेट कर सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ है। तो सो दो चीज़ें याद रखनी, नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं आठ, और कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर का छः, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ गया body centred cubic structure. BCC में क्या होता है आपका, अलग कैसे है, ये सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर से अलग कैसे है। अब देखो यहाँ पर जो तो कॉर्नर्स पर एटम पड़े हुए थे सिंपल क्यूबिक के, वैसे ही यहाँ पर भी कॉर्नर्स के ऊपर एटम पड़े हुए हैं, ठीक है। लेकिन डिफर क्या है, इसके बीच में जो ये वाला एक एटम पड़ा हुआ है ये अलग है, ये बॉडी के बिल्कुल सेंटर में बीच में लटका होता है, तो इसलिए इसकी जो शेप है उसको बोलते हैं बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर के बॉडी के सेंटर में एक एटम पड़ा हुआ है। So total number of atoms, total number of atoms कितने हो गए इसमें, आठ, ठीक है। अगर number of atoms per unit cell की बात करें Number of atom per unit cell की बात करें, पीछे वाला भी एक बार बता देता हूँ आपको। अगर तो टोटल नंबर ऑफ़ एटम्स बोल रहे हैं तो एट हैं, लेकिन पर यूनिट सेल की बात कर रहे हैं तो उसमें आपका एक ही आएगा। उसमें नंबर ऑफ़ एटम्स कितने आएँगे फॉर सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर के लिए एक आएगा। ये याद रखना है आपने, ठीक है? तीन चीज़ें याद रखनी है, number of atoms in simple cubic structure आठ हो गए, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हो गया, और इन अ यूनिट सेल, एक यूनिट सेल में नंबर ऑफ़ एटम्स कितने आते हैं वो एक होता है सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर के लिए। तो वैसे ही आपका इसमें क्या होगा, इसमें अब देखो कितने होते हैं, इसमें दो आते हैं, ठीक है। Number of atoms per unit cell की बात करेंगे तो ये देखो two spheres per unit cell, तो इसमें दो आते हैं, क्योंकि ये एक्चुअल में होता क्या है, इसमें जितने भी ये वाले आपके कॉर्नर्स के ऊपर एटम पड़े होते हैं ये शेयर करते हैं बाकी एटम के साथ भी, जब ये स्पेस लैटिस में पूरे का पूरा आपका लगा होता है तो इनके पास जो हिस्सा आता है वो एक ही आता है, एक एटम आता है इन कॉर्नर से और दूसरा एटम कहाँ से आता है, जो सेंटर में पड़ा हुआ है दूसरा एटम वहाँ से आता है, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन सॉरी इसमें जो टोटल नंबर ऑफ़ एटम्स है वो नौ थे, ठीक है, आपके आठ हो गए कॉर्नर्स के ऊपर और एक आ, आपका हो गया सेंटर के बीच में। तो total number of atoms nine, total number of atoms per unit cell दो, कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर इसका कितना है आठ, ये याद रखना है। पैकिंग एफिशिएंसी और एटॉमिक पैकिंग फैक्टर, ये ये क्या होता है, क्या एटॉमिक पैकिंग फैक्टर क्या होता है कि एटम्स ने आपके यूनिट सेल में कितनी जगह को घेर कर रखा हुआ है, ठीक है, कितनी स्पेस ऑक्यूपाइड है by the atoms in a unit cell, उसको हम बोलते हैं एटॉमिक पैकिंग फैक्टर। तो वो कितना है पॉइंट सिक्स एट पर पॉइंट सिक्स एट और सिक्सटी एट परसेंट, दोनों एक ही चीज़ हैं दोनों। तो कहने का मतलब सिक्सटी एट परसेंट कहने का मतलब क्या है कि इसमें से एक यूनिट सेल जो एफसीसी का होगा उसमें सिक्सटी एट परसेंट जो आपकी स्पेस है वो आपकी ऑक्यूपाई होगी और बाकी है जो आपकी वो खाली होगी। नेक्स्ट देखते हैं अब, नेक्स्ट आ गया face centred cubic structure. Face centred cubic structure में क्या डिफरेंस है, कॉर्नर्स के ऊपर तो वैसे ही एटम पड़े हुए हैं जैसे पिछले दो में आपने देखे थे, तो टोटल नंबर ऑफ कॉर्नर्स के ऊपर कितने हो गए आठ। अब इसमें डिफरेंस क्या होता है, इसके जो फेसेस होते हैं उसके ऊपर भी एक एक एटम पड़ा होता है। ये एक फेस है, सपोज करो ये वाला एक आप इसका फेस ले लो, ये फेस है इसका, ठीक है। अब ये वाला जो फेस है इसके ऊपर एक ये वाला एटम पड़ा हुआ है, तो ऐसे कितने फेसेस बन रहे हैं टोटल, टोटल कितने फेसेस बन रहे हैं इसमें, छः फेस बन रहे हैं ऐसे टोटल, ठीक है। तो टोटल एटम्स कितने हो गए, आठ कॉर्नर्स के ऊपर पड़े हुए थे और छः आपके यहाँ पर पड़े हुए हैं, तो टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने हो गए इसमें चौदह।
So for face centered cubic structure total number of atoms is fourteen, ठीक है। लेकिन अगर बात करें पर यूनिट सेल की, तो पर यूनिट सेल में कितने आएंगे, जो आठ एटम कॉर्नर से वहाँ से एक एटम आपका आ जाएगा, ठीक है। और ये वाला जो एटम फेस के ऊपर पड़ा है ये दो के साथ शेयर करता है, जब ये स्पेस लैटिस में लग जाएगा ये यूनिट सेल आपका, तो ये क्या करेगा, दो के साथ शेयर करेगा। तो यहाँ से आपके जो छः लगे हुए हैं उसमें से तीन इसके पास आ जाएंगे, ठीक है, तीन वो अदर के साथ शेयर कर रहा है। तो टोटल कितने हो गए पर यूनिट सेल, कितने हो गए नंबर ऑफ एटम्स, फोर, ठीक है। तो ये सारी की सारी थी आपकी एफसीसी की, क्लियर है। तो अगर पूछे number of atoms in a space let for a FCC face centre cubic structure total number of atoms fourteen है, और पर यूनिट सेल पूछे तो वो कितने हैं, फोर है, ठीक है। अब ये देख लो एटॉमिक पैकिंग फैक्टर जो मैं बता रहा था आपको, ये क्या चीज़ होती है, average number of atoms per unit cell into volume of an atom divided by volume of पूरा यूनिट सेल कितना है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि ये देखो average number of atoms per unit cell कितने आ रहे हैं, जितने भी आ रहे हैं सपोज कर लो फोर हैं, ठीक है। एक का वॉल्यूम कितना है वो वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, सपोज करो कुछ भी आ गया टेन वॉल्यूम आ गया, ठीक है, एक एटम का, पूरे का पूरे यूनिट सेल का वॉल्यूम कितना है, पूरे यूनिट सेल का सपोज कर लो फिफ्टी है पूरे यूनिट सेल का, ठीक है। तो यहाँ से ऐसे वैल्यू हम निकालते हैं एपीएफ की, एटॉमिक पैकिंग फैक्टर की, तो पॉइंट सेवेंटी फोर होती है आपकी एफसीसी की। एफसीसी की वैल्यू कितनी होती है एटॉमिक पैकिंग फैक्टर की, पॉइंट सेवेंटी फोर, ठीक है। दूसरी चीज़ है आपका वॉल्यूम डेंसिटी। वॉल्यूम डेंसिटी क्या होता है, the volume density of a metal is equal to weight of atom in a unit cell divided by volume of a unit cell. कितना वेट है टोटल, जितने भी एटम्स हैं उसका कितना वेट है, सपोज करो दस एटम्स हैं उसका कितना वेट है, और पूरे यूनिट सेल का वॉल्यूम कितना है, सपोज कर लो पचास है, तो वहाँ से हम क्या निकालते हैं वॉल्यूम की कितनी वॉल्यूम डेंसिटी है, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट लास्ट वन है, इसमें से जो आता है वो hexagonal closed pack structure. Hexagonal close pack structure बाकियों से डिफर कैसे, क्योंकि जितनी भी हमने पीछे तीन की हैं, ठीक है, सिंपल क्यूबिक किया, बीसीसी किया है और एफसीसी किया है, ठीक है। ये तीनों की शेप क्या थी, क्यूबिक ही, क्यूबिक था और बीच में कहीं सेंटर में था, कभी फेस में था आपका एटम। लेकिन जो एचसीपी है इसको बोलते हैं हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर। इसमें क्या होता है आपके, इसकी हेक्सागोनल की शेप होती है, इसके छः आपके जो ये देखो आप देख रहे हो छः इसकी साइड्स हैं और हर एक ऊपर वाली साइड्स के ऊपर एक एक एटम पड़ा होता है। ऐसे ही नीचे हर एक साइड के ऊपर आपके कॉर्नर के ऊपर एक एक एटम पड़ा होगा। और बॉडी के बीच में, बॉडी के बीच में अगर आप देखें यहाँ पे ये वाले जो तीन एटम है, ये बॉडी के बीच में पड़े होते हैं। जैसे बीसीसी के सेंटर में एक एटम पड़ा था, वैसे ही एच सी पे एच सी पी में यहाँ पर तीन एटम्स पड़े होते हैं, ठीक है। So total number of atoms अगर आप यहाँ पर देखें तो कितने हो गए, छः ऊपर पड़े हुए हैं, ठीक है, छः आपके नीचे पड़े हुए हैं, बारह हो गए, और तीन आपके बॉडी के यहाँ पड़े हुए हैं, आपके सेंटर में पड़े हुए हैं, ठीक है। कितने हो गए, छः छः बारह तीन पंद्रह, ठीक है, पंद्रह यहाँ पर हो गए। अब दो एटम इसके यहाँ फेसेस के ऊपर पड़े होते हैं, ये वाला एटम और ये वाला एटम, ये दोनों एटम कहाँ पर है, फेसेस के ऊपर पड़े हैं। जैसे एफसीसी में फेस के ऊपर पड़ा था एक एटम, तो दो यहाँ पर पड़े हैं, तो टोटल कितने हो गए, सेवनटीन। तो सेवनटीन नंबर ऑफ एटम्स होते हैं आपके एचसीपी की स्ट्रक्चर में, ठीक है। ये जो एपीएफ होता है इसका भी आपका सेवेंटी फोर परसेंट ही होता है जितना आपका एफसीसी का होता है, सेम वैल्यू होती है इसकी, ठीक है। और जो number of atoms per unit cell होते हैं, number of atoms per unit cell होते हैं, तो वो कितने होंगे इसमें, वो आप देखो जो छः हैं ये वाले, यहाँ से आपका जो साइड्स पे पड़े हुए हैं छः, वहाँ से एक आएगा, ऐसे ही जो नीचे वाले छः पड़े हैं एक वहाँ से आएगा, ठीक है। जो ये दो पड़े हुए हैं आपके, ये वाला और ये वाला, ठीक है, इनमें से हाफ हाफ इसके पास आएगा, दो हैं तो टोटल कितने हो गए, एक यहाँ से आ गया। और जो बॉडी के बीच में तीन पड़े हैं वो तो इसके खुद के ही हैं, तो वो तीन भी इसके आ गए, तो टोटल कितने हो गए, तीन चार पाँच और छः, ठीक है। सो नंबर ऑफ एटम्स आपके for H C P per unit cell, अगर पर यूनिट सेल की बात करूँ तो फिर आपका छः आएगा, वैसे कितना आएगा, वैसे आपका सतारह आएगा वैल्यू, ठीक है। तो आपको इसमें याद रखने वाली चीज़ें क्या क्या है, इसमें आपने क्या क्या याद रखना है, नंबर ऑफ़ एटम्स कितने हैं आपके, टोटल नंबर ऑफ़ एटम्स कितने हैं, ठीक है, number of atoms per unit cell कितना है, कोऑर्डिनेशन नंबर एक आपने याद रखना है, एटॉमिक पैकिंग फैक्टर याद रखना है, ये चार चीज़ें आपने याद रखनी है सभी स्ट्रक्चर्स की। तो ये आज का टॉपिक था, I hope कि आपको अच्छी तरह से समय लग गया हो। अगर आप किसी को किसी को भी किसी तरह का डाउट हो तो आप पर्सनली मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you, thank you so much.